नमस्कार दोस्तों, श्री राधे। मैं अंशुल त्रिपाठी आज के दैनिक राशिफल के साथ साथ में आपको बताएंगे कि दीपावली का शुभ मुहूर्त कब है, काशी के पंचांग के अनुसार अभिजीत मुहूर्त कब है, राहु काल कब है और हर राशि में क्या उपचार करके घर से निकलें तो आपका दिन शुभ और मंगलमयी होगा। इन संपूर्ण जानकारी के साथ आज का राशिफल। सबसे पहले हम बात करते हैं मेष राशि। पार्टनर के साथ एक अच्छा सामंजस्य बनाने की जरूरत है। जो लोग पार्टनर की तलाश में हैं उनके लिए सब जो समय चल रहा है वो बहुत अच्छा चल रहा है। अच्छे जीवन साथी मिल सकते हैं, कोई नया रिश्ता आया है उस पर विचार कर सकते हैं। व्यवसायिक साझेदार के साथ एक अच्छा समय बीतेगा, कुछ लाभ के पल आपके साथ साझा करेगी प्रकृति, साथ में आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। उपचार की दृष्टि से बात करें, घर से निकलने से पहले माँ दुर्गा को नमन करें, प्रणाम करें, उनके किसी मंत्र का जाप करके ही घर से बाहर निकलें, आपका दिन शुभ होगा। अब बात करते हैं वृष राशि। वृष राशि वालों को अपने कंपटीशन में और मेहनत की आवश्यकता है। साथ में जो पुराने विवाद हैं उनको निपटाने का समय आ चुका है। नौकरी की जो तलाश कर रहे हैं वो प्रयासरत हों, जिससे उनकी नौकरी में कुछ वृद्धि हो सकती है, नई नौकरी प्राप्त हो सकती है। नौकरी बदलना चाहते हैं उसके परिप्रेक्ष्य से भी दिन अच्छा है। घर से बाहर निकलने से पहले आप गाय को रोटी खिलाकर निकलें तो आपका दिन शुभ और मंगलमय होगा। अब बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों को कुछ नया सीखने का समय चल रहा है। जो स्टूडेंट हैं, जो अभी अध्ययनरत हैं, उनको अपने काम में एकाग्र होना चाहिए। जिन जोड़ों को संतान की इच्छा है उनके लिए अच्छा समय चल रहा है, वो प्लानिंग करें, संतान सुख में वृद्धि हो सकती है। साथ में स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखें, स्वास्थ्य में थोड़ी तकलीफ की स्थिति बन सकती है। आय की स्थिति अच्छी रहेगी। भाग्य की दृष्टि से समय शुभ चल रहा है। उपचार की बात की जाए, भगवान सूर्य को जल दें और लाल फूल समर्पित करके घर से बाहर निकलें, दिन शुभ और मंगलमय होगा। बात करते हैं कर्क राशि। आपके जीवन में सुख की वृद्धि होने वाली है। खर्च थोड़ा सा बढ़ेगा, घर में मांगलिक कार्य होगा, लोग आनंदपूर्ण होंगे। थोड़ा सा खर्चे का बजट बढ़ रहा है। कोई नई चीज घर में आकर घर के उत्साह में वृद्धि करेगी।
उपचार की दृष्टि से अगर बात की जाए तो भगवान भोलेनाथ को दूध से स्नान कराकर उनका अभिषेक करें तो आपका दिन शुभ और मंगलमय होगा। बात करते हैं सिंह राशि। भागदौड़, खर्च दोनों में वृद्धि होने वाली है। छोटी छोटी यात्रा छोटी छोटी भागदौड़ करनी पड़ेगी, लेकिन आप अपने चिड़चिड़ेपन को कम रखेंगे। साझीदार के साथ समझौते की स्थिति में ही आगे बढ़ें तो दिन आपका शुभ और मंगलमयी होगा। उपचार की दृष्टि से बात की जाए तो घर से निकलने से पहले गणेश जी को दूध और लड्डू अगर आप समर्पित करते हैं तो दिन आपका शुभ और मंगलमय होगा। अब बात करते हैं कन्या राशि। खर्च बढ़ रहा है लेकिन घर में खुशी का माहौल है। कोई नई चीज आ सकती है जो घर में सुख और समृद्धि प्रदान करने वाली है। खर्च थोड़ा सा बढ़ने वाला है। घर, वाहन, गाड़ी से संबंधित अच्छा समय चल रहा है, उसका सुख आपको प्राप्त होगा। परिवार में किसी नए सदस्य की आने की संभावना रहेगी। स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखें, स्वास्थ्य से थोड़ा चीजें टफ रहेंगी। भाग्य की दृष्टि से समय अच्छा चल रहा है। उपचार की दृष्टि से बात करें, घर से निकलने से पहले माँ दुर्गा को सफेद सुंदर पुष्प समर्पित करके घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ और मंगलमय होगा। अब बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए दिन शुभ और मंगलमय चल रहा है। स्वास्थ्य के अलावा सारी चीजें बेहतर चल रही है। लाइफ पार्टनर के साथ थोड़ा सा समझौतावादी दृष्टिकोण अपनाएं तो जीवन अच्छा होगा, प्रेम अच्छा होगा। नए रिश्ते के लिए जो लोग विचार कर रहे हैं उनके लिए बड़ा शुभ समय चल रहा है। उपचार की दृष्टि से बात की जाए, हनुमान जी की पूजा की जाए, प्रातःकाल हनुमान जी का दर्शन किया जाए तो इससे शुभ कुछ और नहीं हो सकता है आपके लिए। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि। थोड़ा सा यात्राओं का दबाव बना रहेगा, खर्च आपका बढ़ने वाला है, लेकिन आनंद और सुख में थोड़ी सी वृद्धि होगी। कोई ऐसा सुखद समाचार या कोई सुखद चीज आपको प्राप्त होगी जिससे आपका मन संतुष्ट होगा। भागम भाग की स्थिति में थोड़ा सा विश्राम मिलेगा। भाग्य और उत्साह की दृष्टि में थोड़ा सा वृद्धि पाई जाएगी। उपचार की दृष्टि से अगर बात की जाए तो घर से निकलने से पहले पीला चंदन अपने माथे पर लगा कर निकलें या हल्दी अपने माथे पे लगा के निकलें तो आपका दिन शुभ और मंगलमय होगा। अब बात करते हैं धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए जो भी उन्होंने कर्म किया है वह अब फल देने की स्थिति में है। जो स्टूडेंट हैं, जो नए संतान की प्लानिंग कर रहे हैं, उनके लिए शुभ समय चल रहा है। कुछ भी नया सीखना या करना है तो आपके लिए समय उत्तम चल रहा है। उपचार की दृष्टि से बात की जाए तो सुबह उठने के बाद, स्नान ध्यान करने के बाद हनुमान जी का दर्शन किसी मंदिर में जाके करें तो आपका दिन शुभ और मंगलमय होगा। अब बात करते हैं मकर राशि। काम का दबाव बढ़ रहा है, काम के प्रति आपको एकाग्र होना पड़ेगा, लेकिन यह जो समय चल रहा है आपके लिए शुभ चल रहा है। कोई नई चीज घर में आ सकती है जिससे आपके घर की शुभता बढ़ने वाली है। भाग्य की दृष्टि से समय अच्छा चल रहा है। जमीन, घर, वाहन, गाड़ी से संबंधित अगर कार्य करना चाहते हैं तो समय शुभ चल रहा है, उसका शुभता आपको प्राप्त होगी। उपचार की दृष्टि से अगर बात की जाए तो घर से निकलने से पहले हनुमान जी को चमेली का तेल और सिंदूर का लेपन करें तो आपका दिन शुभ और मंगलमय होगा। अब बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों का भाग्य अच्छा चल रहा है। धार्मिक परिप्रेक्ष्य से अपने आप को प्रभु के प्रति लगाएं तो कोई भी लक्ष्य उनसे दूर नहीं हो पाएगा। अपने कर्म को श्रेष्ठ बनाएं। संतान की दृष्टि से, परिवार की दृष्टि से, भाग्य की दृष्टि से दिन उत्तम चल रहा है। उपचार की दृष्टि से बात किया जाए तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ सुने या करें तो इनका दिन शुभ और मंगलमय होगा। अब बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों को अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। कोई नया और बड़ा रिस्क लेने की आवश्यकता नहीं है। खर्च बढ़ेगा, परिवार में कोई सुख संदेश आएगा और कोई नई चीज आएगी जो परिवार में आनंद देने वाली है। विवादों से बचें, नहीं तो विवाद आपको जीवन भर कष्ट देगा। उपचार की दृष्टि से बात की जाए तो आप हनुमान जी के मंदिर जाएं और उनको चमेली का तेल और सिंदूर का लेपन करें सुबह स्नान के बाद, तो आपका दिन और वर्ष दोनों शुभ और मंगलमय होगा। हमने वर्ष शब्द इसलिए यूज किया क्योंकि दीपावली का पावन पर्व रहेगा जो पूरे वर्ष आपको उपचार सहायक होगा। अब बात करते हैं पंचांग की दृष्टि से तो 4/11/2021 गुरुवार का दिन है। इस दिन अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के तिरालीस मिनट से बारह बज के छब्बीस मिनट तक रहेगा। राहु काल की बात की जाए तो तेरह बज के छब्बीस मिनट से चौदह बज के अड़तालीस मिनट तक। अब बात करते हैं पंचांग। जैसा कि अमावस्या तिथि रहेगी, सब सभी को सर्वविदित है। साथ में प्रातः हनुमान जी का दर्शन तथा पूजन इस दिन विशेष माना जाता है और लक्ष्मी और कुबेर आदि का पूजन भी इस दिन विशेष माना जाता है पंचांग के अनुसार।
और बात की जाए अमावस्या तिथि की, तो अमावस्या तिथि रात तीन बज के बत्तीस मिनट तक रहेगी। अतः जो जातक मध्यरात्रि में पूजा करना चाहते हैं, मध्यरात्रि का मतलब है रात 12 बजे से आधे घंटे पहले, एक घंटे पहले, और रात्रि 12 बजे के एक घंटे बाद के समय को वो लोग विशेष पूजा के लिए प्रयोग में कर सकते हैं। इस विशेष पूजा में किसी भी शक्ति की उपासना करना चाहें, मंत्र जाप करना चाहें, कोई तंत्र क्रिया करना चाहें, सबके लिए श्रेष्ठ और उत्तम रहेगा। आपको कुंडली दिखानी हो या अपने वास्तु के बारे में जानकारी लेनी हो, दिए नंबर पर फोन करके आप हमसे बात कर सकते हैं। नमस्कार, श्री राधे।
उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करना ना भूलें। ज्योतिष और पंचांग से जुड़ी जानकारी हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो आपके अपने YouTube channel jyotish panchang को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे।